Hello friends, welcome to study with Dev. Study with Dev YouTube channel पर मैं देवेंद्र आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आपने अभी तक study with Dev YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि RUHS nursing entrance exam का आधा सफ़र आपका कंप्लीट हो चुका है, एंट्रेंस एग्जाम आपका कंप्लीट हो चुका है, आंसर की आ चुकी है, अब रिजल्ट और आपकी काउंसलिंग से जुड़ी हुई प्रोसेस बची हुई है। इन सभी की जानकारी आपको इस चैनल पर टाइम से टाइम मिलती रहेगी। आज अपन इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि कितने क्वेश्चन सीधे सीधे हमारे स्टडी मटेरियल से आए, बाकी सारे क्वेश्चंस आए यहीं से हैं, लेकिन उनमें थोड़ा सा कंफ्यूजन एंड घुमाकर उन क्वेश्चंस को दिया गया था। ठीक है, आज अपन डिस्कस करेंगे कि कौन सा क्वेश्चन कौन सी क्लास से और कहां से आपको देखने को मिला था। सबसे पहला ये अपन पेपर सीरीज जो है क्वेश्चन पेपर सीरीज फर्स्ट है अपनी क्वेश्चन पेपर सीरीज जो ए है उसको अपन देखेंगे। ए के अकॉर्डिंग मैं आपको बताऊंगा, कुछ ज़्यादा नहीं बताऊंगा, बस आपको बता देता हूं कि हाँ हमारे क्वेश्चंस आए हैं और आप सभी उस बात को मजाक मान रहे थे, हमने जो पढ़ाया था वो आपके लिए आए हैं। तो दोस्तों आपको ये एक प्लेलिस्ट है, जो ये प्लेलिस्ट थी, ये प्लेलिस्ट आप देख रहे हैं, इसी प्लेलिस्ट में से सारे क्वेश्चंस आए हैं, मैक्सिमम क्वेश्चन इसी में से आए। बाकी मैं इसी प्लेलिस्ट के क्वेश्चंस और जो हमारी स्टडी विद देव वाली जो बुक्स आई थी, फिजिक्स की जो बुक्स या ई बुक्स जो हमने लॉन्च की थी, केवल केवल 66 पेज की जो ई बुक्स या बुक्स थी, इस बुक्स में से इतने क्वेश्चंस मिलना बहुत ही बड़ी बात थी। मैंने पहले ही बोल दिया था कि लगभग 25 से 30 क्वेश्चन सीधे सीधे इसमें से आ जाएंगे, कुछ बिना एफर्ट किए हुए। तो ठीक है, इसके अलावा बहुत सारे क्वेश्चन मॉडल पेपर से उनके पैटर्न पे आए हैं, अलग अलग जगह से क्वेश्चन आए, लेकिन मैं उनकी बात नहीं करूंगा। मैं ओनली जो ओल्ड स्टडी मटेरियल है, बुक्स वगैरह, उन्हीं की बात करूंगा। स्टडी विद देव का जो स्टडी मटेरियल का मतलब है कि पूरा स्टडी मटेरियल्स जो हम क्लासेज लेते हैं वो और जो आपने देखी है। ठीक है, इसमें हम फिजिक्स की बात करेंगे, बायो की बात विनोद सर अलग से करेंगे और केमिस्ट्री की बात मैम अलग से अपने हिसाब से कर लेगी। ठीक है, तो विद्युत क्षेत्र वाला मात्रक मैंने कई बार चीख चीख के चिल्ला चिल्ला के बताया था कि 2020 में एक क्वेश्चन आया था और आपके इस साल भी रिपीट हो सकता है। एक तो इसके बारे में बोला था और एक बोला था आपको चुंबकीय क्षेत्र के बारे में। दोनों ही क्वेश्चन आपके रिवाइज हो गए थे। ये क्वेश्चंस मैंने फर्स्ट ही क्लास जो आपकी प्लेलिस्ट में फर्स्ट ही क्लास थी उस क्लास में मैंने ये करवा दिया था, फर्स्ट क्लास में आपको देखने को मिला था ये क्वेश्चंस। अगर आपको भरोसा नहीं है तो आप फर्स्ट क्लास जाके खोल के देख लेना। ठीक है, मैं कुछ क्लासेज के अकॉर्डिंग बताऊंगा। क्लासेज मैंने क्योंकि जो बुक्स थी वही मैंने क्लासेज में करवाई है, वो कोई बड़ी बात नहीं है, तो मैं क्लासेज या बुक्स दोनों से बता दूंगा जहां से हमें जल्दी मिला, क्योंकि हमने आंसर ढूंढने में क्लास में तो बहुत टाइम लगता है, इसलिए बुक से ढूंढ के फिर बुक से आपके लिए दे रहे हैं। ठीक है, तो क्लास का इसमें बता देंगे और जो यहाँ रहेगा इसका जो आंसर होगा क्या होने वाला है, न्यूटन अपॉन कूलाम, यानी कि ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका करेक्ट आंसर होगा। ये मैंने बताया था। दूसरा मात्रक विद्युत क्षेत्र का कौन सा बताया था मैंने, दूसरा मात्रक बताया था आपका volt upon metre, volt upon metre भी इसका दूसरा मात्रक मैंने बताया था। ठीक है, Volt upon metre, volt into metre नहीं, ये नहीं होगा, ऑप्शन नंबर फर्स्ट होगा।
तो बच्चों, पढ़ाई में डाउट आते हैं, सॉल्व नहीं हो पा रहे, घबराओ मत, इसका सॉल्यूशन है Doubtnut App. जिस भी सवाल में आपको डाउट है उसकी फ़ोटो खींचो, क्रॉप करो, 5 सेकंड के अंदर अंदर उसका Video solution मिल जाएगा, वो भी बिल्कुल फ्री में। यानी अब आप पूछिए अपने अनलिमिटेड सवाल कहीं भी कभी भी। अब चाहे आपका सवाल क्लास छठवीं से बारहवीं IIT-JEE या NEET का हो या फिर CBSE, UP, Bihar, Rajasthan और State Board का हो, कोई भी सब्जेक्ट हो, physics, chemistry, math, biology, science, आपके सभी सवालों के जवाब मिलेंगे सिर्फ Doubtnut App पर। साथ ही डाउटनट पर चल रही है नौवीं से बारहवीं IIT-JEE NEET के बच्चों के लिए ऑनलाइन क्लासेज, जिसका हिस्सा बनकर देश के सभी राज्यों के बच्चे लिख रहे हैं रैंक फर्स्ट। तो आज ही Doubtnut App इंस्टॉल करो और अपने सभी डाउट भगाओ और टॉप रैंक ले आओ।
कूलाम का नियम आवेश, यार इसके ऊपर कितने हर जो भी पेपर करवाता था, हर टेस्ट जो भी करवाता था, सब टेस्ट में इससे क्वेश्चंस लाता था मैं। Q is equal to N E, इस फॉर्मूले का यूज कर कर मैं सीधा सीधा क्वेश्चंस लाता था। आपको हर, हर क्वेश्चंस के साथ साथ यहाँ पर जो ये एक स्लाइड पे यहाँ पर आपको जहाँ से क्वेश्चंस आया उसकी पीडीएफ फोटो भी आपको नजर आ रही होगी, ताकि आपको समझ में आ जाए। बुक्स वगैरह की सबकी फोटो आपको यहाँ देखने को मिल रही है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन भी आपका आया हुआ था, इसमें Q is equal to N E अपन को दे रखा था, एन की वैल्यू अपन से पूछी थी, तो क्यू अपॉन ई लिख के इसकी वैल्यू पुटअप करके अपन आंसर निकाल सकते हैं। सीधा क्वेश्चन था, ठीक है। इसका आंसर तो क्या था, ऑप्शन नंबर सेकंड। आपको आंसर की मिलेगी तो आंसर बताने की क्या जरूरत है। ये क्वेश्चंस भी सीधा सीधा फर्स्ट क्लास से आया, तीनों क्वेश्चंस जो फर्स्ट क्लास हुई थी तीनों क्वेश्चंस फर्स्ट क्लास से आए हैं। क्या V is equal to K Q upon R, ठीक है, ये होता था वी व्युत्क्रमानुपाती आर। सीधा सीधा यहाँ से क्वेश्चन था कि बिंदु आवेश के कारण विद्युत एक बिंदु पर विभव होगा तो क्या होगा, उसकी दूरी के व्युत्क्रमानुपाती, ऑप्शन नंबर थर्ड हो जाएगा। सीधा सीधा ऐसे क्वेश्चन थे। प्लेटों के संधारित प्लेटों समांतर प्लेट संधारित्र निर्भर करती है, ये क्लास नंबर सेवन से आपका क्वेश्चन बना था। और जो आपका ये वाला क्वेश्चन था, ये वाला क्वेश्चन क्लास नंबर फोर से बना था, सॉरी क्लास नंबर फोर है, आप जाकर देख सकते हो क्लास नंबर फोर में ये बात मैंने बताई थी। और जो प्लेटों के मध्य प्लेटों के संधारित्र निर्भर करते हैं, किस पर निर्भर करते हैं, समांतर प्लेट संधारित्रता, सॉरी संधारिता। जो प्ले क्वेश्चन सही तरीके से नहीं है, the capacity of parallel plate capacitor depend, यानी कि क्वेश्चंस में गलती है, इसमें हिंदी में क्वेश्चन सही नहीं है, हिंदी में गलत है, आपको धारिता बतानी है। समांतर प्लेट संधारित्र है उनकी धारिता निर्भर करती है किस पर, धातु की प्रकृति पर, प्लेटों के बीच की दूरी पर, प्लेटों की मोटाई पर या प्लेटों के विभवांतर पर। तो दोस्तों प्लेटों की प्रकृति पर नहीं करती, जबकि वो करती उनके मध्य जो विद्युत परावैद्युतांक पदार्थ भरा होता है उसकी प्रकृति पर निर्भर करती है, ना कि धातुओं की। तो ये तो ऐसे गलत हो गया। और इसके अलावा एक फॉर्मूला सीधा सीधा मैंने बताया था epsilon naught A upon D, ठीक है। तो यहाँ पर क्षेत्रफल के बारे में अपन नहीं दे रखा तो ये नहीं होगा, यानी कि दूरी के उनके डी क्या है यहाँ पे दोनों प्लेटों के मध्य की दूरी, तो व्युत्क्रमानुपाती किसके हो जाता है, दूरी के व्युत्क्रमानुपाती हो जाएगा। ये बात मैंने आपको बताई थी और आप ये क्लास में देख सकते हो, क्लास नंबर ग्यारह में मैंने ये सब करवाया था, क्लास नंबर ग्यारह में इसके बारे में आपको डिस्कस किया था, ठीक है। आपको ये चीज़ क्लियर हो गई। चलिए चलिए आगे हम बात करते हैं किरचॉफ का नियम।
किरचॉफ का धारा का नियम, जिसे संधि भी नियम बोलते हैं, धारा का नियम आप सभी लोग समझ गए। संधि नियम मैंने बताया था I one is equal to I I one, ये से आई वाले जो बताए थे मैंने वो आने वाली धारा और बाहर जाने वाली धारा इस किस पर निर्भर करता है, ये भी आपके लिए करवाया था मैंने। कौन सी क्लास में करवाया था, जो ये ये करवाया था क्लास नंबर 11 में ये करवाया था, और जो ये संधारित्र वाला है संधारित्र वाला करवाया था क्लास नंबर सेवन में, सॉरी क्लास नंबर सेवन में संधारित्र वाला करवाया था, और किरचॉफ का नियम वाला करवाया था क्लास नंबर 11 में, जहां आपको बताया था कि आवेश संरक्षण पर आधारित होती है। ठीक है, चलिए question number six, question number six की ये थोड़ा आउट ऑफ, ये नहीं, ये नहीं बताया था मैंने, लेकिन अपने सिलेबस में है तो ये आउट ऑफ सिलेबस इसे नहीं मान सकते। लाप्लास का नियम, लाप्लास का नियम इसे बोला जाता है, तो ये सिलेबस में, लेकिन ये मैंने नहीं करवाया था तो मैं इसकी ज़बरदस्ती बोलूँगा भी नहीं। चुंबकीय, चुंबकीय क्षेत्र का मात्रक, चुंबकीय क्षेत्र का मात्रक आप देख सकते हो इस साइड पे बी, बी एक सदिश राशि ये लिखा हुआ है, और इसी पे जो लिखा हुआ आप देख सक, देख पा रहे होंगे पूरी तरह से, ये भी मैंने आपके लिए करवाया। इसका एसआई मात्रक टेस्ला भी होता है, सारी चीज़ मैंने आपके लिए करवाई है। क्लास नंबर, क्लास नंबर 47 में यह सब मैंने करवाया था, क्लास नंबर 47 में आपके लिए करवाया था, अगर आप क्लास में जाकर देखो तो। ठीक है, चलिए दोस्तों आगे हम बात करते हैं इसकी। ये तो हो गया अपना, इसका तो राइट आंसर क्या होगा, वेबर अपॉन मीटर स्क्वायर, इनके ऑप्शन नंबर सेकंड इसका तो करेक्ट ऐसे हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है question number eight. Question number eight है, आप देख पा रहे होंगे क्वेश्चन नंबर एट, जो इसका आंसर भी आपको समझ में आ रहा होगा कि कहाँ से मैं इसका आंसर बता रहा हूँ और कहाँ से नहीं बता पा रहा, क्योंकि इसमें क्वेश्चन पूछा गया है कि एक धारावाही लघु कुंडली, यानी कि एक धारावाही लघु कुंडली एक लघु चुंबकीय भांति व्यवहार करती है, यदि कुंडली का क्षेत्रफल ए तथा चुंबकीय आघूर्ण एम है तो कुंडली की धारा होगी। तो दोस्तों जिन्होंने भी फिजिक्स की ई बुक्स ले रखी है या पीडीएफ ले रखी है या फिर प्रिंटेड बुक्स जिस बंदे ने जिस स्टूडेंट्स ने ले रखी है वो अपने ई बुक्स भी खोल लीजिए साथ में, क्योंकि हम ई बुक्स में आपको पेज नंबर भी बताएंगे और आपको ये फोटो भी साथ के साथ देखने को मिल जाएगी। एक मिनट, ताकि आपको दिक्कत ना आए। तो पेज नंबर ये जो आप देख पाओगे, ये पेज नंबर कितने पे मिलेगा आपको, पेज नंबर 25 पर इस क्वेश्चन का आंसर आपको मिलेगा। जो मैंने स्क्रीनशॉट आपका यहाँ पर चिपका रखा है सीधा सीधा, वो स्क्रीनशॉट आपका पेज नंबर 25 पर आपको देखने को मिल जाएगा। स्टडी विद देव की e books and printed books में जाकर देख सकते हो। क्या चीज़ थी, यहाँ था M is equal to I N A, ठीक है, एन यहाँ पे कुंडली की क्या थी, यहाँ पे फेरों की संख्या थी, आई धारा थी, ए क्षेत्रफल था, तो आई अपन को पूछा था तो एम अपॉन ए हो जाएगा सीधा सीधा आंसर। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका ऐसे ही करेक्ट आंसर हो गया। इसमें क्या दिक्कत है, अब आप बोलते हो कि स्टडी विद देव से कुछ भी नहीं आया, तो ये तो सीधे सीधे क्वेश्चंस आए हैं जो थोड़े घूम फिर के आए, उन क्वेश्चंस के बारे में हम इसमें बात बिल्कुल नहीं करेंगे। ओनली जो एवरेज स्टूडेंट थे, जो मतलब, मतलब ओनली स्टडी के लिए पढ़ रहे थे, ओनली जिनका सिलेक्शन चाहिए था वो स्टूडेंट सिलेक्शन ले सकते हैं किसी भी एनी वन कॉलेज में। अगर अच्छे से 50 क्लास के लिए मैंने बोला था 50 क्लास से ले लोगे तो आपकी ज़िंदगी बन जाएगी, लेकिन आप सभी लोगों ने मुझे गलत साबित किया, मुझ पर गालियाँ दी। मुझे पता दर्द होता है सभी को जब गालियाँ देते हैं ना आप सब लोग, दर्द होता है सभी को, लेकिन क्या कर सकते हैं, हमें पर बताना जरूरी था आपके लिए। ये क्वेश्चन मैंने नहीं करवाया, इसके लिए मैं नहीं बोलूँगा, मैंने नहीं करवाया तो नहीं बोलूँगा, नहीं करवाया। वायु के सापेक्ष नरम लोहे की चुंबकशीलता होती है, वायु के सापेक्ष नरम लोहे की चुंबकशीलता होती है। क्लास नंबर 46 के बाद ये क्वेश्चंस मैंने करवाया था, क्लास नंबर 46 के बाद ये क्वेश्चंस मैंने करवाया था। अब क्लास का कंफर्म याद, क्लास 46 के बाद ये करवाया था, आप जाकर देख लेना। ये स्क्रीनशॉट आप यहाँ पर साथ में देख पा रहे होंगे, यहाँ पर ये चुंबकशीलता जो होती है कितनी होती है, इसके बारे में ये क्वेश्चंस मैं आपके लिए करवा चुका हूँ। 54 क्लास नंबर 54 की बात है, सॉरी क्लास नंबर 54 में ये करवाया है, ठीक है। फिफ्टी फोर्टी सिक्स में 54 में ये क्वेश्चंस मैंने आपके लिए करवाया, तो आप देखना जरूर इसको। अगला आता है नैनो कणों का आकार घटाने पर इसके घटने का गुण है, तो ये क्वेश्चंस मैंने नहीं करवाया तो मैं इसे छोड़ दूंगा, इसके नाम फालतू में इसमें मैं अपने नाम पर नहीं लूंगा इसको। अगला क्वेश्चन, प्रतिचुंबकीय पदार्थों के चुंबकीय प्रवृत्ति का मान, तो क्या होगा, ताप के साथ घटता है, ताप के साथ बढ़ता है, ताप से प्रभावित नहीं होता, और ताप के बढ़ने के साथ घट पहले घटता है लेकिन बाद में बढ़ता है। तो इसका क्या है, तो इसको मैंने क्लास नंबर 11 में करवाया, सॉरी इक्यावन में करवाया था, क्लास नंबर इक्यावन में मैंने करवाया था। आप अगर जाकर देखोगे तो क्लास नंबर इक्यावन में मैंने इसको करवा रखा है। किस तरीके से करवा रखा था, क्योंकि जो प्रिंटेड थे प्रिंटेड चीज़ में मैंने इसको नहीं लिखा था, आप देख पा रहे होंगे। इसको ऊपर से जब समझा रहा था तब लिखा था कि ताप से अप्रभावित, ताप से अप्रभावित आप देख पा रहे होंगे, ऐसा इसमें लिखा हुआ है। तो ताप से क्या होता है, अप्रभावित होती है, ये इसमें लिखा था, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन, एलसीआर परिपथ में प्रतिबाधा जेड है तथा इसका शक्ति गुणांक का मान होगा। भाई इसका मैंने कई बार क्वेश्चंस भी आप सभी के लिए साथ डिस्कस किए इसके क्वेश्चंस, या अगर आपने ई बुक्स ले रखी होगी या हमारी क्लास अगर आप लेते होंगे तो आपने इसका ज़रूर देखा होगा। ये मैंने करवाया था पेज, अगर ई बुक्स में या आप बुक्स में जाकर देखोगे तो पेज नंबर इकतीस पर ये मैंने बुक से स्क्रीनशॉट डायरेक्ट सीधा लिया आपके लिए, जो स्टडी विद देव वाली बुक्स थी फिजिक्स की 66 पेज की, उसमें से लिया है। पेज नंबर इकतीस पर आपको नीचे की साइड आपने देखा होगा cos phi, cos phi, cos phi R upon Z वाला ये फॉर्मूला देखा था, और यहाँ से सीधा सीधा क्वेश्चन उठाकर एग्जामिनर ने अपने क्वेश्चन पेपर में डाल दिया है। इसे शक्ति गुणांक बोला गया था, ठीक है। ये यहाँ से आया था। रेखीय बाधा, रेखीय बाधा ये भी यहीं से क्वेश्चन बना है, आप सभी को पता। रेखीय प्रतिबाधा, प्रतिबाधा क्या होती है, प्रतिबाधा क्या होती है, एक तरह से प्रतिरोध होता है। तो मैंने यहाँ जब ये चीज़ डिस्कस कर रहा था, मैं आपके साथ आर और जेड और एल को डिस्कस कर रहा था, तब मैंने बताया था कि ये क्या होता है। ये सभी एक तरह से जो प्रतिघात वगैरह होती है, सब एक तरह से क्या होती है, प्रतिबाधा ही होती है, मतलब एक तरह से बाधा होती है, किसी में रुकावट होती है। प्रतिरोध भी क्या एक तरह रुकावट है, तो इसको प्रतिबाधा, तो ये केवल प्रतिरोध है, ये बात मैंने आपसे वहाँ डिस्कस की थी। हालांकि अगर वो मैंने ओरली बोल के बताया था, इसलिए वो आपका माइंड कहीं और था, तो आपकी गलती है, मेरी गलती नहीं है।
अगला क्वेश्चन ये मैंने नहीं करवाया तो इसको मैं अपने नाम नहीं लूंगा। मुख्य बिंदुओं के लिए रेखावर्धन होता है तो ये प्लस वन होता है, लेकिन मैंने नहीं करवाया। ये भी मैंने नहीं करवाया, इसको भी छोड़ दो, इसको भी छोड़ दो। मैंने जो करवाया उन्हीं की मैं बात करूंगा। ये क्वेश्चन आप देख पा रहे होंगे अच्छी तरीके से। दो तरंगे जिनकी तीव्रता नाइन अनुपात वन, नौ अनुपात एक है, व्यतिकरण फ्रिंज बनाती है, तो अधिकतम और न्यूनतम तीव्रताओं का अनुपात होगा। भाई ये क्वेश्चन तो सीधा सीधा मैंने एक आपको एक क्वेश्चन करवाया था उसमें से आया था, लेकिन कोई ना, वो तो पता नहीं कौन सी क्लास में करवाया था, बहुत सारी क्लासें हैं वैसे सब में करवाया था, सीधा सीधा वहाँ से उठ के आया, लेकिन मैं उसकी नहीं बोलूँगा, मैं ओनली बोलूँगा जो आप देख पा रहे हो स्क्रीनशॉट। यहाँ से मैंने बोला था कि आई मैक्सिमम और आई मिनिमम के क्वेश्चन आपसे बार बार पूछे जाते हैं और यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाएगा। इसी पेज में से, इसी पेज में से बुक्स में आप देख पा रहे होंगे, इसी पेज में से आप क्वेश्चन नंबर उन्नीस को भी देख पा रहे होंगे। ये भी क्या है, क्वेश्चन नंबर उन्नीस क्लास नंबर बाईस में, ये भी क्लास नंबर बाईस का है, क्लास नंबर बाईस, ठीक है, ये भी क्लास नंबर बाईस का है। आप जो प्लेलिस्ट है उसमें जाके देखना, क्लास नंबर बाईस का है। सीधा लिखा हुआ है व्यतिकरण, व्यतिकरण के पीछे क्या लिखा हुआ है, यंग के प्रयोगों द्वारा, ठीक है, यंग के प्रयोगों द्वारा। तो व्यतिकरण यहाँ से सीधा सीधा ये क्वेश्चन हेडिंग से क्वेश्चन आपका उठा रखा है। तो अब क्या बोलते हो, स्टडी विद देव का स्टडी मटेरियल फेक है भाई, जिनको फेक लगा उनका सिलेक्शन भी नहीं हुआ, जिन्होंने फेक माना है उनका सिलेक्शन भी नहीं हुआ, और जिन्होंने अपने स्टडी विद देव को ही मान लिया था कि हाँ फिजिक्स में कुछ भी गलत नहीं जाएगा, कुछ भी गलत केमिस्ट्री बायो कुछ भी बाहर नहीं जाएगा, उनका सिलेक्शन श्योर है। ठीक है, चलिए आगे हम बात करते हैं। प्रकाश का विवर्तन तब तभी दिखाई देता है जब अवरोधक का आकार होता है। तो ये क्वेश्चन मैंने बिल्कुल नहीं करवाया, मैं छोड़ रहा हूँ उसको, मैंने करवाया नहीं। अब क्वेश्चन नंबर 21, क्वेश्चन नंबर 21 है कि रेखीय प्रतिबाधा। भाई रेखीय प्रतिबाधा, तो रेखीय प्रतिबाधा का मान, ये तो क्वेश्चन हिंदी में तो क्वेश्चन गलत है, क्वेश्चन नंबर इंग्लिश में आपको देखना पड़ेगा। इंग्लिश में प्लांक कांस्टेंट की यूनिट, प्लांक कांस्टेंट की यूनिट यानी कि joule, joule second. Planck constant की यूनिट क्या होती है, जूल सेकंड होती है। कार्य की जूल, एनर्जी की जूल, लाइनर मोमेंट की इसकी नहीं होती। तो बचा कौन सा, एंगुलर मोमेंट। एंगुलर मोमेंट यानी कोणीय संवेग जो होता है, कोणीय संवेग किसकी की होती है, जूल पर जूल सेकंड। तो राइट आंसर होगा option number D. Planck constant की आपको बस इसमें थोड़ा सा माइंड ये लगाना था कि इसकी जूल सेकंड होती है तो इनमें से किस किस की होती है जूल सेकंड, तो इनकी जूल सेकंड नहीं होती तीनों की, बचा ऑप्शन, तो राइट आंसर ऐसे आप टिक कर लेते हैं। ये भी सीधा सीधा आया हुआ था, आप इसको भी देख सकते हो बुक्स में मैंने आपको इसको, ये पेज नंबर कितने पे, पेज नंबर में आपको देखे बता देता हूँ, मैंने आपको मात्रक बताया था इसका, अगर आपने पढ़ा ही होता तो आज ये दिन आपको देखने को नहीं मिलता। अब रोना पड़ रहा है आपको पूरी तरह से। एक मिनट में बताऊँ, पेज नंबर 46 पर जो फिजिक्स की ई बुक्स या पीडीएफ जो भी आपके पास चेक करना, पेज नंबर 46 पर मैंने दे रखा है। प्लांक नियतांक का जूल सेकेंड इसका मात्रक होता है और इसके मात्रक के अकॉर्डिंग आपको इसका आंसर लगाना था। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन भी क्वेश्चन नंबर 22 भी रेखीय प्रतिबाधा दे रखा है, लेकिन ये क्वेश्चन फिर गलत है, इसमें क्वेश्चन गलत है लेकिन ऑप्शन सही है। फोटोन इलेक्ट्रिकली आर, यानी कि जो फोटोन्स होते हैं वो चार्ज में कैसे होते हैं, पॉजिटिव उदासीन, ऋणात्मक या धनात्मक और ऋणात्मक। तो इसके बारे में भी अपन जब ये पढ़ा रहे थे यहाँ पर पेज नंबर छियालीस जब हम पढ़ा रहे थे यूट्यूब पर, तब आपको ये बताया था कि यहाँ इस जो फोटोन होते हैं वो कैसे होते हैं, उदासीन होते हैं। क्लास का इसमें क्लास में जाके आप देख लेना, मिल जाएगा आपको, ठीक है। तो ये पीडीएफ वैसे तो पेज नंबर छियालीस आप देख लेना फिजिक्स की बुक्स में, वहाँ पर इसके बारे में दे रखा है। डेविस एवं जर्मर के प्रयोगों में निकल क्रिस्टल का कार्य है, क्या कार्य होता है? सबसे पहली बात तो डेविस और जर्मर प्रयोग किस लिए यूज किए जाते हैं, डेविस और जर्मर प्रयोग जो होते हैं किस लिए यूज किए जाते हैं, इसका ही सबसे पहला बात तो आपकी यहाँ ये बन जाती है। तो इससे इसके लिए पेज नंबर 54, पेज नंबर 54 पर आपने जाकर देखा होगा, 54 पर इसका आंसर दे रखा है कि डेविस एवं जर्मर प्रयोग डी ब्रोगली तरंग डी ब्रोगली की परिकल्पना का सत्यापन कर, होता है और इसी प्रयोग द्वारा यह सिद्ध किया जाता है कि द्रव्य कणों का विवर्तन संभव है। क्या किया जाता है? विवर्तन संभव है। तो ये जो निकल क्रिस्टल होते हैं किसकी तरह कार्य करते हैं? विवर्तक की तरह कार्य करते हैं। ये बात मैंने जब ये बात पढ़ाई तब बताई थी आपको। इस क्वेश्चन की हम बात नहीं करेंगे। एक इलेक्ट्रॉन तरंगे व्यवहार दर्शाते हैं क्योंकि इलेक्ट्रॉन, इसकी बात हम नहीं करेंगे, इसके बारे में मैंने डिस्कस भी नहीं किया था तो मैं इसको छोड़ रहा हूँ। अनिश्चितता का सिद्धांत, इसी पेज पर आपने जहां डेविस और जर्मन प्रयोग वाला जो भी बताया उसी के साथ साथ ये भी आप देख लीजिए पेज नंबर 55, 54 पर, पेज नंबर 54 पर आप देखोगे हाइजेनबर्ग द्वारा अनिश्चितता का सिद्धांत। तो इसी पॉइंट में से सीधा सीधा आंसर है हाइजेनबर्ग, ठीक है। अल्फा कणों की वायु में प्रास होती है, इसको छोड़ दो। एक न्यूट्रिनो उत्सर्जित होती है, एक न्यूट्रिनो उत्सर्जित होती है अल्फा कण, गामा, बीटा या सभी से। तो इसके बारे में आपको पता हो, जब अपन ने पढ़े थे बीटा से, बीटा पॉजिटिव से, बीटा नेगेटिव से, तो बीटा पॉजिटिव से जो होता है, बीटा पॉजिटिव से हमें इलेक्ट्रॉन, बीटा पॉजिटिव से हमें क्या होता है, बीटा पॉजिटिव से हमें पॉजिट्रॉन और न्यूट्रॉन उत्सर्जित होती है। क्या होती है? न्यूट्रॉन। तो बीटा पॉजिटिव से, तो यहाँ से सीधा सीधा क्वेश्चन से अब इसको पेज नंबर आप 55 पर देखोगे, पेज नंबर 55 पर जाकर देख लेना। नाभिकीय अभिक्रिया में पालन होता है, नाभिकीय अभिक्रिया में किसका पालन होता है, इसके लिए आपको जाना होगा पेज नंबर 52 पर, बुक्स की पेज नंबर 52 पर जाना, वहां जाकर देखना कि नाभिकीय अभिक्रिया में पालन होता है, किसका पालन होता है, केवल ऊर्जा संरक्षण के नियम का, केवल आवेश संरक्षण के नियम का, केवल न्यूक्लियन संरक्षण नियम का, या ऑप्शन नंबर डी। तो ऊर्जा संरक्षण का भी यहाँ भी होता है आपका द्रव्यमान ऊर्जा संरक्षण का भी होता है। इसके अलावा आपका किसका होता है, संवेग संरक्षण का भी यहाँ पर होता है, दूसरे दूसरे आवेश का होता ही है, और न्यूक्लियन संरक्षण, न्यूक्लियन यानी कि न्यूक्लियन का मतलब क्या होता है, न्यूक्लियन का मतलब होता है आपके द्रव्यमान, ठीक है। तो इसका सभी आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर डी इसका आ रहा होगा, ठीक है। तो सभी का ये क्या करता है, सभी का ही ऊर्जा आवेश न्यूक्लियन नियम का ये क्या करता है, पालन करता है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका होना चाहिए, ठीक है। तो ये भी आपका बिल्कुल सही है, ये भी बुक से सीधा सीधा आया। पीएन संधि की अग्र अभिनेत्री में, भाई अगर अभिनेत्री मैंने बताया था, अगर अभिनेत्री में पी को प्लस को यानी कि पॉजिटिव को पी भाग को पी से और एन भाग को नेगेटिव से, यानी कि इस प्रकार इनको जोड़ेंगे तो इनमें जो क्या होगा, ये तो पी पी अगर अगर अभिनेत्री हो जाए, अगर अभिनेत्री में क्या होता है, धारा का चालन होता है, धारा का चालन होता है, यानी कि आपको यहाँ ये चीज़ जो फोटो में देख पा रहे होंगे इसके अकॉर्डिंग इस जगह मैंने आपको पढ़ाया था कि बहुसंख्यक चाहे आवे बहुसंख्यक आवेश वाहक एक क्षेत्र से दूसरे क्षेत्र में चले जाते हैं, दूसरे क्षेत्र में प्रवेश कर जाते हैं, बस यही इसमें था और कुछ नहीं था। जेनर भंजन का कारण, जेनर भंजन का कारण क्या है, अत्यधिक अपमिश्रण, यानी कि मैंने आपको पढ़ाया था कि उच्च मादित, उच्च मादित अशुद्धि या उच्च मादित, उच्च मादित ये बताया था यहाँ पर। तो यहाँ पर उच्च मादित में बहुत ज़्यादा अपमिश्रण या अशुद्धि इसमें मिलाई जाती है, तो इसे क्या बोलते हैं, इसे बोलते हैं जेनर भंजन। आप अगर इसको पढ़ना चाहोगे तो पेज नंबर इससे पहले वाला क्वेश्चन जो आपका है पीएन संधि वाला वो आपको 58 पर मिलेगा, और इसको आप देखोगे तो 59 पर ये क्वेश्चन का आंसर आपको मिल जाएगा पेज नंबर 59 पर। यहाँ था कि उच्च डोपित पीएन संधि में क्या होता है, उच्च डोपित पीएन संधि में जेनर भंजन हो जाता है। बस अगला क्वेश्चन, चलो अगला क्वेश्चन भी सीधा सीधा था, पेज नंबर 59 से ही करवाया था ये पेज नंबर 59 पर। आप ये डायग्राम देख रहे हैं, इस डायग्राम में आपको पूर्ण तरंग दृष्टकारी दे रखा है। पूर्ण तरंग दृष्टकारी में क्या हो रहा है, इसमें पहले जो ऐसे जा रही है ये जा रहा है इसमें तरंग, लेकिन फिर बाद में इसको चेंजेस करके कैसे करते हैं ऊपर, यानी कि दोनों साइड, यानी कि डबल हो जाती है। तो इस पहले तो सिंगल आ रही थी, सिंगल थी, ये सिंगल थी, लेकिन यहाँ ये खाली पड़ा था तो इसमें भी डबल हो गया, तो सौ हर्ट्ज इसका आंसर हो गया था। यहाँ से समझाया था आपको, अगर समझ में आया होगा पेज नंबर 59 पर। उभयनिष्ठ आधार विधा में ट्रांजिस्टर का, का धारा लाभ होता, धारा लाभ अल्फा होता है। चलो page number seventeen, sorry page number sixty निकालो, सिक्सटी पेज नंबर साठ पर आपने देख रहे हैं, इसमें है सी बी, सी ई और सी सी। तो अपन को बात की जा रही उभयनिष्ठ धारा यानी कि कॉमन, कॉमन बेस्ड, यानी कि सी बी की अपन से बात की जा रही है। सी बी में क्या है, सी बी में देख सकते हो आप अल्फा इज इक्वल टू क्या दे रखा है, आई सी अपॉन, देखो आप आई सी अपॉन आई ई दे रखा है। इसमें ये क्या होता है, एक से कम होता है, यानी कि एक से कम होता है तो इसका आंसर क्या होगा, एक से कम, बी हो रहा है एक से कम होगा, एस एस सी का एक से ज़्यादा होता है और सी सी का भी एक से ज़्यादा होता है। तो ये क्या धारा लब्धि का नाम इसे, धारा लाभ इसे बोलते हैं। तो ये भी आपके लिए सीधा यहाँ से क्वेश्चन उठा है। नैनो कण का आकार, चलिए नैनो कण का आकार आपसे पूछा है तो नैनो कण का आकार मैंने जो क्लास, जो आपकी पीडीएफ है क्लास का तो मुझे पता नहीं रहा कौन सी क्लास थी वो, लेकिन आपकी पीडीएफ पेज नंबर लास्ट में, बुक्स के लास्ट में, कम से कम स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं कि जो स्टार्टिंग के पेज और लास्ट का पेज तो हमेशा देखते हैं, तो लास्ट का पेज सभी ने देखा होगा, नैनो तकनीकी नाम से मैंने एक चीज़ बताई थी वहाँ पर कि नैनो तकनीकी में क्या होता है, नैनो कण यानी कि नैनो कण हो गए तो वहाँ कितना सौ नैनोमीटर आपको दे रखा था, सौ नैनोमीटर आपको दे रखा था, आप ये देख रहे होंगे पेज में इधर, तो सौ नैनोमीटर आपको दे रखा था।
तो 100 नैनोमीटर का मतलब क्या होता है कि 100 इंटू टेन की पावर माइनस नाइन मीटर, ठीक है। अब इसको एक दो दो जीरो उठाएंगे तो यहाँ कितना हो जाएगा, सात हो जाएगा, यानी कि टेन की पावर माइनस सेवन मीटर, ठीक है। अपना आंसर अभी भी नहीं मिला अपन को, इसको लिख देते हैं टेन की power minus one into ten की टेन की power minus six, minus six को क्या बोलते हैं, माइक्रो बोलते हैं, तो इसको बोल देते हैं टेन की पावर माइनस वन माइक्रो मीटर, ठीक है। ये हो गया अपने पास, ठीक है। फिर भी अपना आंसर नहीं मिला। टेन की पावर टेन की पावर माइनस वन है, इसको क्या लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं अपन वन अपॉन टेन, यानी कि इसको लिखा जा सकता है जीरो पॉइंट वन माइक्रोमीटर अपना आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सेकंड इसका करेक्ट आंसर यहाँ से हो जाएगा। तो दोस्तों अब आप क्या बोलते हो कि हमारे क्वेश्चंस मिले या नहीं मिले, क्या हमने फालतू में आपको बेवकूफ़ बनाया? वैसे हम आपसे कोई आर्गूमेंट नहीं करेंगे, आपको लगे तो ठीक है, लेकिन हम हमें पूरा भरोसा अपने आप पर और हमारे क्वेश्चंस मिले हैं, लगभग 25 प्लस क्वेश्चन सीधे सीधे मिले हैं, 25 क्वेश्चन सीधे सीधे मिले। अब इससे ज़्यादा तो आपको क्या चाहिए, इससे ज़्यादा तो हम आप, आप क्या हमारी जान लोगे या फिर क्या चाहते हो आप फिर इससे ज़्यादा तो जल्दी आपके लिए कट ऑफ और रिलेटेड वीडियो, डॉक्यूमेंट्स रिलेटेड वीडियो, किस प्रकार डॉक्यूमेंट्स क्लियर करने हैं, आपको ऑब्जेक्शन का शायद मौका नहीं मिल रहा, क्लियर करने का ऑब्जेक्शन का मौका RUHS आपको नहीं दे रहा है, तो बस बहुत बुरी बात है वैसे तो। धन्यवाद, फिर भी टेक केयर्स।